ओके, चलिए मैं सारे क्यूज पर वापस आऊँगा, लेकिन एक बार के लिए एक बेसिक स्ट्रैटेजी जो यहाँ की स्ट्रैटेजी है वो एक बार वापस डिस्कस कर लेते हैं। और एक चीज़ मैं बार बार हमेशा लोगों को बोलता हूँ कि बड़े ट्रेंड को पकड़ के रखें। ये बड़ा ट्रेंड वायोलेट होगा सिर्फ और सिर्फ 200 डे मूविंग एवरेज के नीचे, जो कि अभी यहाँ से बहुत नीचे है। तो जब भी बड़े ट्रेंड में कोई भी काउंटर ट्रेंड मूव मिलता है वो हमेशा आपके लिए एक अपॉर्चुनिटी होती है। और अगर बड़े ट्रेंड में, इसका मतलब क्या, अगर बड़े ट्रेंड में गिरावट आए तो उस गिरावट से डरना नहीं है, उस गिरावट को एज अपॉर्चुनिटी यूज़ करना है हमेशा। और मैं ये इसलिए भी, अच्छा मैं ये इसलिए भी कह रहा हूँ कि ये नहीं कि सिर्फ कल मार्केट में 100 पॉइंट की रैली आ गई या दो सौ पॉइंट की रैली आ गई, जो हमने एक्सपेक्ट भी किया था कि 200 पॉइंट की रैली आ सकती है, नहीं भी आई होती है। आज अगर हम वापस भी गिर गए और अगर उस मार्क को हमने फिर भी ब्रेक कर दिया, तब भी मेरा व्यू वही रहेगा कि अगर आप एक इन्वेस्टर हैं तो अच्छे शेयर खरीदने का टाइम करेक्शन में ही आता है। अच्छे शेयर आप करेक्शन में खरीदेंगे तभी वो जब अगला अप ट्रेंड आएगा उसमें आपको रिवॉर्ड करता है। ये मार्केट का नियम है। अगर आप ट्रेडर हैं तो आप स्क्रीन को रिस्पेक्ट करिए, ट्रेंड के साथ रहिए, वो अलग बात है। लेकिन अच्छे शेयर खरीदने का वक्त करेक्शन में होता है, जो हमने पिछले 6-7 दिन में देखा, या हो सकता है आगे भी देखने को आपको मिल जाए। ट्रेडर अगर आप हैं तो ट्रेडर को दो तरीके की मार्केट होती है, एक होती है ट्रेंडिंग मार्केट, एक होती है चॉपी मार्केट। ट्रेंडिंग मार्केट में भी एक अप ट्रेंडिंग मार्केट, एक डाउन ट्रेंडिंग मार्केट। आपको दोनों तरफ की ट्रेड्स लेनी चाहिए। जैसे पिछले 4-5 दिन में ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी थी कि, अ, सेल ऑन रैली, कल से वो स्ट्रैटेजी बदली बाय ऑन डिप्स, ठीक है। अब अगर कल का लो ब्रेक हो गया तो वापस सेल ऑन रैली हो जाएगा मार्केट, लेकिन अब वापस एक मार्केट में स्ट्रैटेजी बनी है बाय ऑन डिप्स, ठीक, ठीक है। मेरे ख्याल से शॉर्ट ट्रेड अब खत्म हुई आशीष, अब यहाँ से आप वापस लॉन्ग रहिए, डिप्स पे बाय करने की कोशिश करिए, कंसोलिडेशन पे बाय करने की कोशिश करिए। शॉर्ट अब तभी बनेंगे, नए शॉर्ट अब तभी बनेंगे जब आप कल के लो के नीचे जाएंगे, रिसेंट लो के नीचे जाएंगे। दो तीन कारणों बता देता हूँ, उसके बाद हम मॉनेटरी पॉलिसी और ग्लोबल फैक्टर्स डिस्कस करेंगे। बाजार अब काफ़ी हल्का हो चुका है। जब हमने सीरीज की शुरुआत की तो हमने ये चीज़ कही थी कि मार्केट बहुत ओवरबॉट है, बहुत ज़्यादा लॉन्ग्स हैं, लेकिन ये मार्केट सिर्फ इसलिए नहीं करेगा कि बहुत ज़्यादा लॉन्ग्स हैं, इसको कोई ना कोई ट्रिगर चाहिए। वो ट्रिगर मार्केट को मिल गया, ठीक है, उसकी वजह से मार्केट गिर गया। अब यहाँ पे मुझे लग रहा है कि मार्केट बहुत हल्का हुआ है। एक तो एफ I S net short में, अच्छा कल भी रैली बड़ी हुई है, लेकिन कल भी एफ I S ऐसा नहीं है कि जो वो, वो कोई लॉन्ग ऐड हुए, उल्टा कल और शॉर्ट ऐड हुए हैं। <laughs> जब सेटअप पे आएंगे तो एक्सप्लेन करूंगा। तो अभी भी इस रैली पर बिलीफ नहीं है लोगों का। लेकिन एक अच्छी चीज़ जो हुई, हमने डिस्कस भी की थी ये कि एफ I S भी बेच बेच के थक जाएंगे बियॉन्ड द पॉइंट, क्योंकि मार्केट में रेजिलियंस इतनी है। कल भी आप देखिए एफ I S की सेलिंग की इंटेंसिटी कम हुई है, और परसों भी एक चीज़ रियलाइज हो गई थी कि जितना एफ I S बेच रहे हैं उससे ज़्यादा डी I आप खरीदने को तैयार है इस मार्केट में, तो क्योंकि लेवल आ गए हैं उस लेवल के जहां पर डी I उस कैश को डिप्लॉय करने के लिए तैयार है। पुट कॉल रेशियो कल की रैली के बाद भी ओवरसोल्ड है, 0.74 पर हैं हम इस समय पुट कॉल रेशियो में।
और अगर मेरा वो बॉटम का व्यू सही है, अगर इसमें बड़ा अगर है, अगर गलत हुए तो गलत हुए, तो यहाँ से बड़ी रैली होगी। तो रिस्क रिवॉर्ड आपके फेवर में है। अगर आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि निफ्टी में हज़ार पॉइंट की रैली, बैंक निफ्टी में दो से तीन हज़ार पॉइंट की रैली, तो रिस्क रिवॉर्ड जो है ना वो आपको four is to one, five is to one का है ऑलमोस्ट पोजिशनल ट्रेडर के लिए। हाँ, थोड़ी बहुत वॉलेटिलिटी होगी मार्केट में, थोड़ी बहुत जैसे कहते हैं ना वायलेंस कई बार मार्केट में होगी, लेकिन व्यू वही है अब इस समय मार्केट में कि जो फैक्टर्स हमारे अगेंस्ट थे अब वही फैक्टर्स हमारे फेवर में काम करेंगे। चाइना की मार्केट देख लीजिए आप, crude देख लीजिए आप, और पॉलिटिक्स देख लीजिए आप। तीन फैक्टर थे जिन्होंने इस मार्केट को परेशान किया था और ये तीनों के तीनों फैक्टर एक बार वापस प्ले कर दीजिए तीनों फैक्टर्स। crude, चाइना का मार्केट दिखाइए 77.28 पर, और कल हम 79 तक थे, आज 77, तो दो डॉलर और एडिशनल यहाँ पर आपके ऐड हुए। उसके अलावा चाइना का मार्केट फायर करते हैं और उसके अलावा आप ये जो मैंने कहा कि एक पॉलिटिक्स, एक बार दिखाई जरा चाइना क्या कर रहा है इस समय। ये कुछ चीज़ें एकदम रेडी होनी चाहिए, अब एकदम ऑन द स्पॉट फायर हुआ और आ जाना चाहिए। चाइना देखिए अब इस समय कहाँ पर है, और ये करीब करीब पौने चार परसेंट नीचे इस समय आपको ट्रेड करता हुआ दिखाई देगा।
ओके, बहुत इंटरेस्टिंग। आज के सेशन के अप्रोच पे चला जाए, रणनीति बनाए उससे पहले तीन चीजें नजर रखनी जिस पे अब डिटेल में बातचीत होनी है। आज आनी है क्रेडिट पॉलिसी, ग्लोबल हैंडओवर और उसके बाद ट्रेड सेटअप। इसी कड़ी में बढ़ते हैं आगे। आज जरा डिबेट करते हैं पहले क्रेडिट पॉलिसी, क्योंकि आज चमकता सितारा है, दस बजे आनी है, अब तो महज दो घंटे भी नहीं बचे, क्रेडिट पॉलिसी अनवेल हो जाएगी।
बिल्कुल।
क्या एक्सपेक्ट कर रहा है बाजार, क्या फैक्टर इन करके चल रहा है?
बिल्कुल, देखिए सिंपल चीज़ है, बाज़ार में इस समय एक पोल है हमारे नेटवर्क का, उसकी बात होती है क्या फेड का और जो पीबीओसी के जो रेट कट्स हैं इनका क्या इम्पैक्ट पड़ेगा मार्केट पर। पहला सवाल तो ये था, तो उसमें आ, करीब 80 परसेंट लोगों ने कहा है कि नो और 20 परसेंट लोगों ने कहा है कि हाँ इम्पैक्ट पड़ेगा इसका। गवर्नर साहब की कमेंट्री कैसी होगी, ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। 40 परसेंट लोगों ने कहा है कि डविश होगी और 60 परसेंट लोगों ने कहा है कि इवन होगी ये कमेंट्री। क्या आरबीआई अपने स्टांस में बदलाव करेगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, ये बहुत अच्छा पोल है वैसे बाय द वे. रिटेन कहा है लोगों ने कि 30 परसेंट जो है वही रखेंगे, चेंज टू न्यूट्रल 50 परसेंट और prepare market for a change 20 percent. मतलब मोटा मोटी क्या बात है इन सब चीज़ों की, मोटा मोटी बात यह है कि आप जो है एक तैयार हो रहे हैं रेट कट के लिए, एक रेट कट की एक्सपेक्टेशन के लिए तैयार हो रहे हैं। और जहाँ तक स्टांस चेंज की बात है कि वो कब होगा, 50 परसेंट लोगों ने तो कहा कि आज ही हो जाएगा, 40 परसेंट लोगों ने कहा कि अगली दिसंबर की पॉलिसी में हो जाएगा और बचे हुए 10 परसेंट लोग कह रहे हैं कि फरवरी 2025 में होगा। रेपो रेट कट को लेकर क्या बात हो रही है, रेपो रेट कट को लेकर स्टेटस को 90 परसेंट लोग मान रहे हैं और 25 बेसिस पॉइंट का कट 10 परसेंट लोग मान रहे हैं। चलिए ये तो हो गया पोल।
अब इसका इम्प्लीकेशन क्या है? अब लेकर आइए आप बैंक निफ्टी एक बार, और उसके बाद आप लेकर आइए पीएसयू बैंक निफ्टी और आ, आ, कुछ बड़े बैंक्स। यह है बैंक निफ्टी का कल का चार्ट, और अब बैंक निफ्टी का आप रख दीजिए करीब करीब एक महीने का चार्ट। हमने एक बैंक निफ्टी पर पॉजिटिव भी लिया था, बैंक निफ्टी में एक बड़ी रैली हुई थी, वो एक ऑल टाइम हाई हिट हुआ था। उसके बाद बैंक निफ्टी में देखिए आप एक करेक्शन हुई और अब बैंक निफ्टी एग्जैक्टली उसी लेवल पर आ गया है जहां पर वो रैली की शुरुआत हुई थी। जो बॉटम था, एक डबल बॉटम के इंडिकेशन है निफ्टी बैंक में। यही चार्ट आप रखिए अब एक, एक महीने का एचडीएफसी बैंक का। क्यों एचडीएफसी बैंक, क्यों बैंक निफ्टी गिरा था, उसका एक कारण ये भी था क्योंकि इसने देखिए एक डबल टॉप बनाया था। कल हमारी बात हुई थी कि डबल टॉप बना था, लेकिन अब डबल बॉटम बनने के भी मुझे साइन दिख रहे हैं। और कल उसका एक कंफर्मेशन हुआ, कल उसका एक कंफर्मेशन हुआ, कल एचडीएफसी बैंक दो परसेंट भागा।
कल ही दो।
ये जो दो चार्ट्स है ना, ये दो चार्ट्स इस तरीके से अलाइंड है कि आपको ये बता रहे हैं कि अगर ये लोज होल्ड किए एचडीएफसी बैंक पर और अगर ये लो होल्ड किए बैंक निफ्टी पर, तो एक बड़ी रैली आ सकती है और ट्रिगर उसका शायद पॉलिसी हो सकती है। देखिए चार्ट्स के साथ एक क्या होता है, चार्ट्स में एक पावर होती है इवेंट को प्रीएम्प्ट करने की। इवेंट हमेशा बाद में आता है, चार्ट उसको पहले प्रीएम्प्ट करता है। आप कभी भी देखिए क्यों जब भी न्यूज़ आती है उसमें मार्केट टॉप या बॉटम हो जाता है, क्योंकि मार्केट पहले से उसको प्राइसिंग करना शुरू कर देता है। इसीलिए सरप्राइज की एक अलग वैल्यू होती है। कल हरियाणा वाला जो था वो सरप्राइज था, इसके लिए मार्केट पॉजिटिव भागा। crude जो था वो मार्केट के लिए एकदम सरप्राइज हुआ, जो मार्केट 85 80 से अज्यूम कर रहा था वो एकदम 77 आ गया, तो पॉजिटिव फैक्टर हुआ मार्केट के लिए। तो ये एकदम से मार्केट के पॉजिटिव फैक्टर। अब तक तो लोगों, मैं बताऊँ, कल तो कुछ रैली हुई ही नहीं है। अगर तो रैली होनी है तो ये तो कुछ रैली हुई नहीं है, ये तो एक सूप भी नहीं है। अभी तो सूप के बाद एपेटाइजर के बाद मेन कोर्स के बाद डेजर्ट, अभी तो मतलब बहुत कुछ बाकी है मार्केट में। और एक मुझे आप दिखा दीजिए एसबीआई का चार्ट, निफ्टी बैंक और एचडीएफसी बैंक हमने देखे, एक जो मिसिंग पीस इन पजल है वो है एसबीआई। ये एसबीआई का कल का, इसका भी एक, वही एक महीने का चार्ट एसबीआई का, वो दिखा दीजिए एक बार स्क्रीन पर। ये है बहुत चॉपी चार्ट, तो इससे अगर कुछ थोड़ा सा सपोर्ट मिल जाए मार्केट को तो इसके लिए तो अगेन बात को अगर जो उसको छोटा करना है अगर उसको कहा जाए तो एक सिंपल चीज़ है कि इस मार्केट में अब रिस्क रिवॉर्ड जो है वो आपके फेवर में है अगर आप इस मार्केट में लॉन्ग है तो। हमने तो कल सुबह से लॉन्ग की बात की थी, कल सुबह से मार्केट ने, जिन्होंने कल सुबह उस चीज़ को सुन लिया उनके पास तो ऑलरेडी एक अच्छी कुशन होगा, 200 पॉइंट का एक कुशन होगा उनके पास। अगर नहीं भी करा तो भी मुझे लग रहा है कि आज अगर यहाँ पर फ्लैट भी खुल रहा है वो भी एक मौका होगा।
ओके, ये है क्रेडिट पॉलिसी, लार्जली स्टेटस को, यानी कि ब्याज दरों में कोई छेड़छाड़ नहीं, लेकिन शायद या तो स्टांस में बदलाव या एक क्लियर कट इंडिकेशन आ रहा होगा स्टांस बदलने की तरफ, तो कमेंट्री बड़ी इंपॉर्टेंट हो जाएगी। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज आज का ग्लोबल हैंडओवर। यूएस में कल अच्छा सेशन था, एक तिहाई से डेढ़ परसेंट मजबूत।
एशिया बढ़िया कर रहा है और जो नहीं करना चाहिए बढ़िया, वो बढ़िया नहीं कर रहा है। शंघाई के मार्केट्स अभी भी मेंशन था, तीन चार परसेंट करेक्ट होकर ट्रेड कर रहे हैं। कल हैंगसेंग आठ नौ परसेंट पिट गया था। तो ये अच्छी खबर है अपने लिए। अगर पैसा यहाँ से वहाँ जा रहा था वहाँ पे मोमेंटम चेज करने के लिए, तो मोमेंटम फाइनली फिजल आउट होना शुरू हुआ है। आ, गिफ्ट निफ्टी कह रहा है सदी हुई सी शुरुआत, पर ये जिस तरह के संकेत समीकरण है, आपने एक अपफ्रंट हिंट तो दे ही दिया सटल सा, ऐसी शुरुआत शायद ना हो, लेकिन ग्लोबल हैंडओवर आपको लगा कैसे?
ग्लोबल हैंडओवर अच्छा है, परफेक्ट है ग्लोबल हैंडओवर हमारे लिए, इससे बेटर ग्लोबल हैंडओवर हो नहीं सकता।
हाँ।
एक तो चीन का जो पैकेज आया उससे मार्केट काफ़ी डिसअपॉइंटेड था। अब आप कह सकते हैं कल मार्केट ने पचा लिया काफ़ी हद तक, कल लोगों की हिम्मत नहीं थी कुछ ट्रेड लेने की। मैं अभी भी बता रहा हूँ लोगों की कल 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 जो रैली सस्टेन हो गई ना, वो इसलिए क्योंकि कोई ले ही नहीं पा रहा था, हिम्मत नहीं हो रही थी। मुझे लग रहा है अब धीरे धीरे कॉन्फिडेंस बढ़ेगा इस सबसे। crude वैसे भी अब अगर चाइना से डिमांड नहीं आएगी तो crude तो फिसलेगा। ए, ए, अच्छा एक चीज़ हमारी और क्या डिस्कस हुई थी आशीष कल, कि स्टिमुलस जो है वो मार्केट को एक बार के लिए बुझता दिया भी एक बार फटफटाता है, ठीक है आप तो, लेकिन अगर इकोनॉमी में इनहेरेंट स्ट्रेंथ नहीं है तो नहीं चलेगी।
वो वर्ल्ड बैंक ने वही बात कह भी दी कि 25 में ठंडा पड़ेगा मामला सारा।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। देखिए बियॉन्ड अ पॉइंट आप सिर्फ एक ग्रेट डिप्रेशन में एक थ्योरी होती थी कि गवर्नमेंट्स ग्रेट डिप्रेशन को जब एंड करना था तो कैसे करती थी, तो गवर्नमेंट ने क्या किया, गवर्नमेंट ने लोगों को बुलाया, कोई गवर्नमेंट का काम नहीं था, लेकिन गवर्नमेंट के पास नोट छापने की मशीन थी, तो रिसेशन कैसे एंड करें, तो वो कैसे रिसेशन एंड किया था, लोगों को बुलाते थे, कहते थे गड्ढे खोदो, उसके बाद वो गड्ढे खोद देते थे, उसके बाद उनको पैसे देते थे, उसको बोलते थे अब क्या करें, बोले अगले दिन वापस बुलाते थे, आगे वापस आते थे, बोले क्या करें, बोले गड्ढों को भरो, वो गड्ढे भरते थे।
सुना सुना था इंडिया पर्सपेक्टिव मनरेगा टाइप दिख रहा है <laughs> एक टाइम पे।
ये ये हो, ये चीज़ें होती थी, ये गवर्नमेंट्स, क्योंकि भाई अब बियॉन्ड अ पॉइंट आपको लोगों को फ्री पैसा भी नहीं देना है, लेकिन एट द सेम टाइम अगर आपको इकोनॉमी में जॉब क्रिएट करना है तो स्टिमुलस का क्या मतलब होता है, यही तो मतलब होते हैं स्टिमुलस के, और क्या मतलब होते हैं स्टिमुलस के। लेकिन जब तक इकोनॉमी में इनहेरेंट स्ट्रेंथ नहीं है तब तक वो इम्पैक्ट नहीं आएगा। कल समीर अरोड़ा जी से बात हो रही थी, उनसे भी बात हुई थी कि जो चाइना फैक्टर है, उन्होंने कहा था कि ये अगेन ये सब चीज़ें ना मार्केट में अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करते हैं आपको, अगर आपने रैली मिस कर दी हो तो करेक्शन में, तो ये सबसे बड़ा फैक्टर था। अच्छा, मिडिल ईस्ट का जो टेंशन है वो भी थोड़ा डी एस्केलेट होने के चांसेस लग रहे हैं। देखिए बहुत ज़्यादा एस्केलेशन ना किसी के फेवर में नहीं है, बियॉन्ड अ पॉइंट, और वो जो स्पेशली वो जो रीजन है ना वो सबसे इंपॉर्टेंट रीजन है वर्ल्ड के लिए, वन थर्ड crude वहीं से आता है, तो उस रीजन में कोई नहीं चाहता कि बियॉन्ड अ पॉइंट बहुत ज़्यादा एस्केलेशन हो। और हैंगसेंग देखिए आप, हमने कुछ दिन पहले देखा था कि 2008 के बाद का बेस्ट दिन जो सुबह हॉर्मस बता रहे थे, और <laughs> कल 2008 के बाद का वर्स्ट डे, वो एक सिस्टम में हो गया। अमेरिकी मार्केट से जो क्यूज आ रहे हैं ना वो बहुत अच्छे हैं, उसका रीज़न बताता हूँ मैं। कल अमेरिकी मार्केट एक तो बंद हुआ अपने ऑल टाइम हाई के काफ़ी करीब, और उसमें जो रीज़न जो बन रहे हैं वो इंपॉर्टेंट है। एनवीडिया लीड ले रहा है वापस, उसका क्या मायने है? ग्लोबल मार्केट का लीडर कौन है? नैस्डैक और एनवीडिया।
जब ग्लोबल मार्केट में वो स्टॉक लीड कर रहा है वापस आपको, वो एक हमारे लिए पॉजिटिव है। तो आज हो सकता है हमारी मार्केट में आईटी प्लस बैंक दोनों का तड़का मिल जाए, ये एक पॉसिबिलिटी है यहाँ पर। बस एक चीज़ है, fed rate cut को लेकर अब थोड़ी सी अनसर्टेनिटी आ रही है। 50 बेसिस पॉइंट की रेट की प्रोबेबिलिटी तो अब जीरो हो चुकी है और 25 बेसिस जो 60 परसेंट थी एक टाइम पर, और 25 बेसिस पॉइंट की रेट कट की भी प्रोबेबिलिटी अब करीब करीब 80 परसेंट पर आ गई है। ठीक है, ट्रेजरी यील्ड अभी भी चार परसेंट के ऊपर है, तो इसके लिए ये थोड़ा सा आपको एक इंडिकेट कर दिया कि शायद रेट कट उस पेस में ना आए जो आप पहले एक्सपेक्ट कर रहे थे। देखेंगे खैर कुछ टाइम के बाद आ, हम यूएस के election भी डिस्कस करेंगे, वो भी नवंबर को है, थर्ड नवंबर को है शायद वो। और आज का एक बड़ा ट्रिगर है जो पिछली बैठक हुई थी उसके मिनट्स आएंगे, वो देखते हैं कैसे रहेंगे। लेकिन अगेन क्यूज पॉजिटिव है, हैंडओवर, चाहे एशिया का हैंडओवर हो, चाहे ब्रेंट का हैंडओवर हो, चाहे आपका मिडिल ईस्ट का हैंडओवर हो और यूएस का हैंडओवर, सारे मुझे पॉजिटिव लग रहे हैं।
मिडल ईस्ट, ओके,
तो मैं तो अभी भी हैरान हूँ कि गिफ्ट निफ्टी सिर्फ चौदह पॉइंट ऊपर है। फ्रैंकली हो सकता है, देखिए मैं गलत हूँ, मैं कभी ये नहीं बोलता कि सही हूँ, हो सकता है मैं गलत हूँ, लेकिन मुझे हैरानी हो रही है कि गिफ्ट निफ्टी सिर्फ चौदह पॉइंट ऊपर है।
चलिए पिक्चर रोजी होती जा रही है, चाहे वो क्रेडिट पॉलिसी से पहले का मूड माहौल हो, चाहे वो ग्लोबल हैंडओवर हो। तीसरी इंपॉर्टेंट चीज, कल का सेटअप, कल का सेशन फिर से स्क्रीन पर रख दीजिएगा। आपने एक बात मेंशन करी, कईयों का बिलीफ नहीं था, वो भी पॉजिटिव ही हो गया सुनने में ऐसा लग रहा है।
एग्जैक्टली, और उसका मैं आपको थोड़े से नंबर्स दिखा देता हूँ। ट्रेड सेटअप पे आते हैं अब। देखिए सबसे पहले तो एफ I और डी I के नंबर देखिए। अच्छा, परसों डी I ने उस जितना एफ I ने बेचा था उससे ज़्यादा खरीदा था, कल भी वही हुआ।
खरीदा
लेकिन आप इस नंबर पर फोकस करिए, पाँच हज़ार सात सौ करोड़ एफ I की सेलिंग, उसके सामने डी I की बाइंग सात हज़ार करोड़। मैं ना ग्रॉस नंबर्स देखता हूँ, नेट नंबर तो खैर हर कोई देखता ही है, मैं ग्रॉस नंबर भी देखता हूँ। कल एफ I की जो ग्रॉस सेलिंग थी वो सिर्फ बीस हज़ार करोड़ थी, मतलब चौदह हज़ार करोड़ खरीदा और बीस हज़ार करोड़ बेचा उन्होंने। ये नंबर रिसेंट टाइम में काफ़ी सबसे कम नंबर पर आया है। तो एफ I की सेलिंग की इंटेंसिटी अब कम हो रही है। और ये एफ I S जो है ना, ये वाले जो एफ I S हैं, ये किसी के सगे नहीं है। चाइना में पैसा डाल रहे थे, अगर चाइना इस तरीके से गिरा ना, इनको दो दिन लगेंगे चाइना से वापस पैसा खींचने में। भाई इनको तो अपने इन्वेस्टर को जवाब देना है ना।
वो hot money, hot money.
hot Money, ये ई टी एफ मनी है, सिंपल, और कुछ नहीं है। देखिए लॉन्ग ओनली मनी इंडिया को छोड़ के नहीं जाती है। ये जो हम इंक्रीमेंटल मनी की बात करते हैं वो हॉट मनी होती है, ई टी एफ पैसिव फ्लोज जो होते हैं ना वो होते हैं ये। तो ये बार्स बने, लेकिन देखिए बार पंद्रह हज़ार से वापस रखिए, बार पंद्रह हज़ार से नौ हज़ार नौ सौ हुआ, नौ हज़ार नौ सौ से आठ हज़ार दो सौ हुआ, आठ हज़ार दो सौ से पाँच हज़ार सात सौ हुआ, कम तो हो रहा है ये नंबर धीरे धीरे। और डी I का नंबर अभी भी इंटैक्ट है। लेकिन जो एफ I S के इंडेक्स फ्यूचर्स के आंकड़े हैं और स्टॉक फ्यूचर्स के आंकड़े हैं ना, वो आपको बहुत इंटरेस्टिंग लगेंगे। ऑन अ डे जब जिसमें 200 पॉइंट की निफ्टी में रैली हुई है, कल एफ I S ने इंडेक्स फ्यूचर्स बेचा है ढाई हज़ार करोड़ और स्टॉक फ्यूचर्स बेचा है साढ़े बारह सौ करोड़। ये बहुत इंटरेस्टिंग है। और Within that bank Nifty में थोड़ी सी बाइंग हुई है, लेकिन निफ्टी फ्यूचर्स में करीब करीब सत्ताईस करोड़ की सेलिंग हुई है। वो ट्रेंड आएगा आपकी स्क्रीन पर। पिछले पाँच छः दिन से लगातार सब नेगेटिव है, सिर्फ कल एक बैंक निफ्टी का हल्का सा पॉजिटिव आया, अदरवाइज सब नेगेटिव है। लॉन्ग शॉर्ट में क्या हुआ उसकी वजह से कल ऑन अ गुड डे चौदह हज़ार लॉन्ग कट हुए हैं और छब्बीस हज़ार सिस्टम में शॉर्ट ऐड हुए हैं। इसका क्या मतलब है? अभी भी एफ I S का बिलीफ ये है कि ये मार्केट सेल ऑन रैली है, और अगर वो गलत पड़े तो यहाँ से शॉर्ट कवरिंग ज़बरदस्त होगी। ये देखिए, ये आपका लॉन्ग शॉर्ट का चार्ट, ये जब भी चार्ट नेगेटिव टेरिटरी में जाता है नॉर्मली वहाँ से मार्केट रैली करता है। और अगर आप टेबल फॉर्मेट में देखेंगे कहाँ हम तीन लाख अस्सी हज़ार लॉन्ग पे थे, कहाँ हम अस्सी हज़ार शॉर्ट, पचहत्तर हज़ार शॉर्ट पर आ गए हैं अब, और अब सिर्फ अब फोर्टी थ्री परसेंट लॉन्ग रह गए हैं सिस्टम में। और ये बारह जून के बाद पहली बार हुआ है कि सिस्टम में इतने नेट शॉर्ट हैं। आई थिंक तेरह जून के आसपास मार्केट ने एक बॉटम लगाया था। तो ये कहीं ना कहीं समीकरण उस हिसाब से बैठ रहे हैं। अगर आप इवन इंडेक्स ऑप्शंस के आंकड़े देखेंगे, एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ उसमें आपको देखने को मिलेगी। कल कुछ एफ I ने कॉल शॉर्ट्स कवर किए, लेकिन पुट लॉन्ग बहुत ज़्यादा थे, तो अभी भी मार्केट में हेजेस काफ़ी हैं। इंडिया विक्स 14.58 पर है, पुट कॉल रेशियो अभी भी 0.74 पर है। ऐसा नहीं हुआ कि एकदम से एक दिन में पुट कॉल रेशियो 0.67 से जंप कर गया। वो यही हो रहा है ना कि लोग अभी तक बिलीव नहीं कर पा रहे हैं इसको कि ये मार्केट उस हिसाब से चलेगा या नहीं। हाँ, बस बैन की जहाँ तक बात है, एक ऐड हो गया बैन में और बाहर कोई नहीं आया, सेल बैन में ऐड हुआ है। तो कुल मिलाकर सेटअप जो है मार्केट के लिए मुझे लग रहा है अभी भी ओवरसोल्ड ही है। तो यहाँ से भी मुझे लग रहा है कि एक रैली बन सकती है।
सब कुछ समीकरण बढ़िया बैठते हुए। अब आइए आज के निफ्टी के हमारे अप्रोच पे। कल सुबह वो हार्ड बॉटम तो खैर अपफ्रंट कमेंट्री का पार्ट था। जब निफ्टी की रणनीति डिस्कस करी थी तो ये बात हुई थी, पहला रेजिस्टेंस बनेगा पच्चीस हजार का। स्क्रीन को रिस्पेक्ट करें, स्क्रीन का सम्मान करें, किसी भी वक्त 200 पॉइंट की शॉर्ट कवरिंग ड्यू है इस मार्केट में आ सकती है। कल सब कुछ वैसे ही प्ले आउट हुआ, 200 पॉइंट की रैली 25,000 के स्तरों पर जाकर सेशन की समाप्ति होती हुई नजर आई। और कल सुबह किसी ने, I am I am sure किसी ने इस तरह की बातचीत नहीं करी होगी जो इस प्लेटफॉर्म पे आपने सुनी थी। अब सारे समीकरण आपने जो अब तक मेंशन करे, ऐसा लग रहा है चीख चीख के कह रहे हैं कि ये टेक्सचर कंटिन्यू करेगा। ऐसे में मेरा अप्रोच क्या रहेगा?
देखिए, मैं बार बार एक चीज़ लेकिन रिपीट कर रहा हूँ आशीष, मैं जो भी स्ट्रैटेजी बता रहा हूँ वो सबकी सब एक मेरी थ्योरी और एक अप्रोच है, वो गलत हो सकती है। मैं कभी ये नहीं कहता कि नहीं ये मार्केट ऐसा ही होगा, क्योंकि मार्केट का काम है कई बार सरप्राइज करना। लेकिन दो चीज़ें, मुझे तो पहली बात तो मुझे लग रही है कि पंद्रह पॉइंट का गैप अप नहीं होगा, मुझे लग रहा है बड़ा गैप अप होगा मार्केट में। सपोर्ट पर आइए, पहले चौबीस आठ सौ से चौबीस नौ सौ आपका पहला सपोर्ट है ऑप्शंस का जोन, और उसके बाद बड़ा सपोर्ट है आपका चौबीस सात सौ से चौबीस सात सौ पचास जो रिसेंट लो था। वैसे चौबीस छः सौ चौरानवे था, बट उस पर नहीं जाते हैं, एक थोड़ा इवन नंबर रखते हैं, चौबीस सात सौ से चौबीस सात सौ पचास।
ये तो मुझे लग रहा है होल्ड करना चाहिए। रेजिस्टेंस कहाँ मिलेगी? पहली रेजिस्टेंस मिलेगी आपको पच्चीस एक सौ बीस से पच्चीस दो सौ की, जहाँ पर आपके ऑप्शन राइटर्स, कॉल राइटर्स बैठे हैं, और बड़ी रेजिस्टेंस है फिर पच्चीस तीन सौ पचास से पच्चीस चार सौ। वहाँ पर क्या है आपका टेन और twenty day exponential moving average. एक मार्केट में कॉन्सेप्ट होता है मीन रिवर्जन, सिंपल, और वो मीन रिवर्जन का जो सबसे इंपॉर्टेंट मेट्रिक होता है वो होता है twenty day exponential moving average. कोई भी मार्केट एक बड़ी रैली या एक बड़ी डिक्लाइन के बाद नॉर्मली एक बार उस ट्वेंटी डेमा पर आती है टेस्ट करने के लिए कि मार्केट में स्ट्रेंथ है या वीकनेस है। फॉर एग्जाम्पल, अब इस मार्केट का ऑल टाइम हाई तो करीब करीब छब्बीस तीन सौ के करीब था। अब मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि ये मार्केट सीधा वन वे छब्बीस तीन सौ पे या वहाँ उसके ऊपर जा रहा है। अब मैं ये कह रहा हूँ कि एक बार के लिए मार्केट पच्चीस तीन सौ पचास से पच्चीस चार सौ टेस्ट करने की तैयारी कर रहा है, सिर्फ ये देखने के लिए कि वहाँ पर ट्वेंटी डेमा का हॉल्ट या पॉज है या नहीं है। लेकिन उसमें भी आपके पास अभी साढ़े तीन सौ से चार सौ पॉइंट अवेलेबल है, तो इसके लिए उस स्ट्रैटेजी को फोकस करें, अपने लॉन्ग्स को इंटैक्ट रखें चौबीस सात सौ के एक स्टॉप के साथ। फ्रेश लॉन्ग अगर करना है आपको तो चौबीस नौ सौ से पच्चीस हज़ार का जोन अगर आपको किसी भी कारण से मिल जाए तो वो एक एंट्री का जोन होगा। हाँ, एक चीज़ आप कर सकते हैं, करीब पच्चीस तीन सौ के आसपास ना थोड़ी पार्शियल प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं, क्योंकि आप एग्जैक्ट उस टेन डेमा और ट्वेंटी डेमा का वेट नहीं कर सकते कि वहाँ पर हॉल्ट है या नहीं है। इसके लिए तो पच्चीस तीन सौ के आसपास थोड़ा प्रॉफिट बुकिंग आप कर सकते हैं निफ्टी में, प्रोवाइडेड अगर आपने लॉन्ग कर लिया था या आज सुबह लेने की कोशिश करेंगे तो।
बिल्कुल ठीक, ये है निफ्टी 50 का आज का अप्रोच। निफ्टी बैंक स्क्रीन पर लेकर आइएगा। परसों की तगड़ी पिटाई का काफी हद तक की भरपाई कल के सेशन, पूरी नहीं, काफी हद तक भरपाई कल के सेशन में हुई। और कल हाईलाइट था एचडीएफसी बैंक, जो अपफ्रंट कल चर्चा में आया था कि अब लग रहा है कि हो गया, खरीदारी लौटती हुई शायद नजर आएगी। और कल निफ्टी बैंक का सबसे परसेंटेज वाइज चलने वाला कॉन्स्टिट्यूएंट भी यही बना था एचडीएफसी बैंक, दो परसेंट का उछाल। और आज एक तो निफ्टी बैंक की वीकली कॉन्ट्रैक्ट की एक्सपायरी खड़ी है सामने और ऊपर से क्रेडिट पॉलिसी का इंतजार भी रहेगा। ऐसे में क्या लेवल्स वॉच आउट करने हैं, इस पॉकेट को लेकर अप्रोच क्या रखना है, क्या करें?
अगेन मैं एक चीज़ बोल रहा हूँ, ये एक थ्योरी है, तो सही हुई तो बड़ा पैसा बनेगा, गलत हुई तो स्टॉप लॉस लग जाएगा। हाँ। मेरा व्यू ये है कि आज बैंक निफ्टी आपका स्टार परफॉर्मर हो सकता है, हो सकता है प्रोवाइडेड पॉलिसी में कुछ भी पॉजिटिव आ जाए तो। हल्का सा ही पॉजिटिव अगर आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी में आ गया तो बैंक निफ्टी यहाँ से भागेगा। और आज बैंक निफ्टी की वीकली एक्सपायरी भी है, तो बैंक निफ्टी में 1500 से 2000 पॉइंट की रैली एक ड्यू है।
उसका रीज़न बताता हूँ। पहले तो सब लेवल डिस्कस करते हैं। सपोर्ट आपका पचास नौ सौ से इक्यावन हज़ार, बहुत करीब है ये हंड्रेड डेमा कल आपने इसको रिक्लेम किया, उसके ऊपर बंद हुए। और बड़ा सपोर्ट आपका पचास चार सौ से पचास पाँच सौ कल का लो। ठीक है, ये लेवल्स बेसिकली आपको अपने दिमाग में रखने हैं। पहले आपको एक रेजिस्टेंस मिलेगी इक्यावन तीन सौ पचास से इक्यावन पाँच सौ पचास पर ऑप्शंस के वजह से। इक्यावन पाँच सौ पचास के ऊपर अगर ये मार्केट निकला बैंक निफ्टी पर और उसके ऊपर ट्रेड होना शुरू हुआ तो उसका, उसके बाद बाकी का काम आपकी एक्सपायरी और ऑप्शन राइटर कर देंगे और वो आपको ले जाएगा एक बार के लिए बावन हज़ार से बावन दो सौ। वो क्या है आपका टेन और twenty day exponential moving average. Again वही कॉन्सेप्ट, वो मीन रिवर्जन वाला कॉन्सेप्ट। अच्छा आशीष, मैं ये बिल्कुल नहीं कह रहा हूँ कि अब ये मार्केट बस यहाँ से ताबड़तोड़ एकदम ऑल टाइम हाई लगा देगा, हो सकता है वो भी कर दे, वो अलग चीज़ है, लेकिन एटलीस्ट एक मीन रिवर्जन ट्रेड जो मैं, मैं जो इस समय एक ट्रेड के लिए प्ले कर रहा हूँ वो है classical mean reversion trade back to जो शॉर्टेस्ट मूविंग एवरेजेस होते हैं दस और बीस दिन के ten and twenty day exponential moving average.
और क्रेडिट पॉलिसी में पॉजिटिव मतलब या वो 10 परसेंट लोग जो कह रहे हैं दरों में कटौती, या फिर स्टांस में बदलाव, या कमेंट्री, कुछ भी हो सकता है।
अरे दर, दर में अगर कटौती आ गई तो, तो बैंक निफ्टी आज ही 2000 पॉइंट भाग जाएगा।
मतलब कुछ मतलब पॉजिटिव मतलब इसी तरफ, इंडिकेशन इस तरफ हो या स्टांस में बदलाव हो रहा हो।
इसी तरफ, हाँ इसी तरफ। नहीं नहीं वैसे वो तो देखिए दस परसेंट, देखिए रेट कट तो एकदम एक्सट्रीम हो गई उसको तो, हाँ हाँ वो
हाँ, मैं इसी ऑर्डर पे चल रहा था, या फिर या फिर कमेंट्री इस तरह की चीख चीख के कुछ कह रही।
कमेंट्री अगर इस तरह से कि अब हम स्टैंड चेंज के लिए तैयार हैं, अब हम थोड़ा सा अकोमोडेटिव होने के लिए तैयार हैं, अब हम थोड़ा सा हम इन्फ्लेशन से कंफर्टेबल हो गए हैं, अब हम आगे जाकर रेट कट की प्रोबेबिलिटी पर तैयार हैं, अगर उस तरीके की कमेंट्री आ गई तब।
परफेक्ट, गॉट इट. ये हो गया भाई निफ्टी निफ्टी बैंक की आज की स्ट्रैटेजी। CNBC Awaaz का मॉर्निंग पैनल रेडी हो रहा है, कुछ ही देर में उनसे बातचीत शुरुआत करेंगे। लेकिन मैक्रो से अब माइक्रो के तड़के की तरफ बढ़ रहा हूं।